Hello students, I am back with the remaining topic of geography for 9th class, जो कि है अंदरूनी हलचल। सो, आज जो है इंशाल्लाह हम इस चैप्टर के रिमेनिंग टॉपिक कवर करने की कोशिश करेंगे। और अगर आपने इस वीडियो का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे ज़रूर देखिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। Okay, so let's move on to the topic. अब जैसा कि हमने पार्ट वन में देखा था कि ज़लज़ले और आतिशफ़िशां कैसे रूनुमा होते हैं। अब ज़मीन की अंदरूनी हलचल की वजह से, ज़मीन में तनाव की वजह से कुछ तवानाई पैदा होती है और ये जो तवानाई होती है वो एक जगह से दूसरी जगह पर हरकत करती है। अब इसी हरकत की वजह से ज़लज़ले और आतिशफ़िशां रूनुमा होते हैं। अब हमने इनकी जमात बंदी की थी रफ्तार, सिम्त और ज़मीनी शक्लों के हिसाब से। रफ्तार में हमने देखा था सुस्त रफ्तार और तेज़ रफ्तार। सुस्त रफ्तार में हमने देखा था कि ज़मीन की सुस्त रफ्तारी की वजह से जो है वो लहरेदार पहाड़ तैयार होते हैं, शगाफ वादी तैयार होती है और दरारें पैदा होती हैं। अब इस वीडियो में हम देखेंगे कि बर्र आज़म कैसे बनते हैं। ठीक है, ज़मीन की मरकज़ की जानिब या मरकज़ से कशरे अर्ज़ की तरफ ज़मीन की हरकत सुस्त रफ्तारी से होती है। इस हरकत की वजह से कशरे अर्ज़ का तवील इलाका या तो ऊपर की जानिब आ जाता है या धंस जाता है। अब कशरे अर्ज़ का जो हिस्सा सतह समंदर से ऊपर की जानिब आ जाता है उसे बर्र आज़म कहा जाता है और जो नीचे की जानिब धंस जाता है उसे वो जो है सतह समंदर समंदर की सतह बनाता है। ठीक है, अब जैसे कि इस तस्वीर में बताया गया है कि ज़मीन की, जैसा कि हम सब जानते हैं कि जो हमारी ज़मीन है वो मुसलसल गर्दिश में है, लेकिन ये बहुत सुस्त रफ्तार अमल है। इसकी वजह से क्या होता है कि कुछ हिस्सा जो है ऊपर की तरफ आ जाता है। सो जैसा कि तस्वीर में दिख रहा है कि कुछ हिस्सा ऊपर आ गया है, तो ये ऊपरी हिस्से को क्या कहा जाएगा, इसे हम कहते हैं बर्र आज़म। अब ये जो बर्र आज़म होते हैं ये बहुत वसी होते हैं, बहुत ज़्यादा तवील होते हैं और ये बहुत सारी सतह मुर्तफ़ाएँ बनाते हैं। अब कुछ हिस्सा ऐसा होता है जो समंदर के अंदर चला जाता है और समंदर की सतह बनाता है। ठीक है, अब जो है हमने प्रीवियस वीडियो में ज़मीन की सुस्त हरकत देखी थी। अब हम यहाँ देखेंगे ज़मीन की तेज़ हरकत। अब ज़मीन की तेज़ हरकत की ही वजह से आतिशफ़िशां और ज़लज़ले आते हैं। अब जो हमारा अगला टॉपिक है वो है ज़लज़ले। ज़लज़ले कैसे आते हैं?
सतह ज़मीन के नीचे होने वाली हलचल की वजह से कशरे अर्ज़ पर ज़बरदस्त तनाव पैदा होता है और ये तनाव एक हद से ज़्यादा हो जाने पर तवानाई का इखराज होता है और तवानाई की लहरें पैदा होती हैं। इस वजह से सतह ज़मीन हिलने लगती है, यानी ज़लज़ले आते हैं। अब जैसा कि तस्वीर में बताया गया है कि ज़मीन की अंदरूनी हलचल की वजह से एक तवानाई पैदा होती है और इसी तवानाई की लहर की वजह से जो कशरे अर्ज़ का ऊपरी हिस्सा है उसमें हलचल पैदा हो जाती है, उसमें दरारें पैदा हो जाती है, वो हिस्सा अंदर की जानिब धंस जाता है और इसी तरह से जो है ज़लज़ले रूनुमा होते। अब ज़लज़ले की शिद्दत का अंदाज़ा लगाने के लिए एक ज़लज़ला पैमा होता है, जिसे कि सिस्मोग्राम भी कहा जाता है। आजकल जो है मॉडर्न टेक्नोलॉजी की वजह से बहुत सारी मशीनें आ गई हैं, जिसकी वजह से हम ज़लज़लों की इंटेंसिटी को अच्छे से मेजर कर सकते हैं। अब जैसा कि इस मशीन में दिखाया गया है, सिस्मोग्राम में दिखाया गया है कि इसका जो एक हिस्सा है, एक एक इसका जो बेस है वो ज़मीन के ऊपर कशरे अर्ज़ पर रखा गया है और इसमें एक बॉल नुमा चीज़ लगी हुई है जिसकी टिप पर इंक है और इसके नीचे एक पेपर है। अब जब कशरे अर्ज़ में हलचल पैदा होती है तो ये बॉल में भी हलचल पैदा होती है। अब ये बॉल की हरकत की वजह से जो है वो लाइनें तैयार होती है, बारीक बारीक लाइनें बनती जाती हैं और इसी तरसीम की वजह से, इसी तरसीम से हम जो है जो ज़लज़ले की शिद्दत को नापते हैं। ठीक है। अब हम देखेंगे ज़लज़ले की वजूहात। अब ज़लज़ले की वजह से क्या क्या चीज़ें रूनुमा होती हैं। बर आज़मी प्लेट का खिसकना, बर आज़मी प्लेटों का एक दूसरे की ज़र्द में आना, बर आज़मी प्लेटों का एक दूसरे पर या नीचे चले जाना। अब सतह ज़मीन के अंदरूनी हिस्से में तनाव पैदा होकर चोटियों में शगाफ पैदा हो जाना या आतिश फिशा पहाड़ वजूद में आना। ठीक है। अब जो है ज़लज़लों की वजूहात के बाद हम देखेंगे कि ज़लज़ले का मरकज़। ठीक है। सो सतह ज़मीन के नीचे होने वाली हलचल की वजह से बड़े पैमाने पर तनाव पैदा होता है और एक जगह जमा हो जाता है। ज़लज़ले के वक्त ज़मीन के कश्र के नीचे जिस जगह से तवानाई का इखराज होता है उस जगह को ज़लज़ले का मरकज़ कहते हैं। अब जैसे कि एरो से पॉइंट आउट किया गया है कि जो तवानाई पैदा होती है वो एक जगह पर आकर जमा हो जाती है और ये जो तवानाई है वो इसी जगह से इखराज होना शुरू होती है। तो इस जगह को हम कहते हैं ज़लज़ले का मरकज़। ठीक है। अब हम ज़लज़ले के मरकज़ के बाद देखेंगे कि ज़लज़ले का मुआविन क्या होता है। ठीक है।
अब जैसा कि हमने देखा कि जो तवानाई होती है वो एक जगह पर जमा हो जाती है। अब ये तवानाई एक जगह पर जमा होने के बाद लहरों की शक्ल में सतह ज़मीन पर आती है। अब जो लहर सबसे पहले सतह ज़मीन पर पहुंचती है, उस लहर को कहा जाता है इब्तिदाई लहर या एपी सेंटर और उसी जगह पर सबसे पहले झटका महसूस होता है, उसे हम कहते हैं ज़लज़ले का मुआविन। ठीक है? अब जैसा कि हमने देखा कि जो तवानाई होती है, वो एक जगह पर जमा हो जाती है और लहरों की शक्ल में जो है सतह ज़मीन पर आती है। अब इन लहरों को जो है तीन हिस्सों में तकसीम किया गया है, इब्तिदाई लहर, सानवी लहर और सतही लहर। तो अब हम सबसे पहले देखेंगे इब्तिदाई लहरें, इन्हें पी वेव्स भी कहा जाता है। अब जो इब्तिदाई लहरें होती हैं वो सतह ज़मीन पर सबसे पहले पहुंचती है और रास्ते में आने वाले चट्टानों के ज़र्रात को आगे पीछे हरकत देती हैं। अब ये लहरें ठोस, माए और गैस तीनों हालत में सफ़र करती हैं। माए हालत में सफ़र करते वक्त ये अपनी सिमत बदलती हैं। इस लहर के सबब इमारतें आगे पीछे होती हैं। ठीक है। अब जो है इब्तिदाई लहरों के बाद बारी आती है सानवी लहरों की। इन्हें सेकेंडरी वेव्स भी कहा जाता है और एस वेव भी कहा जाता है। अब जो सानवी लहरें होती हैं वो ज़लज़ले के मरकज़ से चारों सिमत में फैलती हैं। जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है कि जो इब्तिदाई लहर है वो सतह ज़मीन पर सबसे पहले पहुंच रही है और ये एक ही डायरेक्शन में पहुंचती है। ठीक है। और जो सानवी लहरें होती हैं वो चारों तरफ फैल जाती हैं और सानवी लहरें इब्तिदाई लहरों की बनिस्बत कमज़ोर होती हैं और ये जो चट्टानों के ज़र्रात होते हैं, जो इमारतें होती हैं, उसको ऊपर नीचे की तरफ हिलाती हैं। ठीक है। अब ये जो है ठोस अशिया से गुज़रती हैं और माए में जज़्ब हो जाती है। अगर ये लहरें समंदर में जाएंगी तो ये जज़्ब हो जाती है और अगर सतह ज़मीन से टकराती हैं तो चीज़ों को ऊपर नीचे की तरफ हरकत देती है। इनके सबब इमारतें ज़मीन पर ऊपर नीचे की तरफ हिलती हैं। ठीक है। अब बारी आती है सतही लहरों की। इन्हें सरफेस वेव्स भी कहा जाता है और इन्हें एल वेव भी कहते हैं। अब हम देखेंगे सतही लहरों के बारे में। अब जब इब्तिदाई और सानवी लहरें सतह ज़मीन पर पहुंचती हैं तो एक नई लहर पैदा करती हैं जिसे सतही लहर कहते हैं। अब ये जो है ज़मीन के मुहीत की जानिब फैलती हैं और ये जो है सबसे ज़्यादा तबाहकुन होती हैं। सतह ज़मीन पे पहुंचने के बाद ये जो सतही लहरें होती हैं ये ज़मीन पे मौजूद सारी इमारतों को गिरा देती हैं, इसमें शगाफ पैदा हो जाती हैं, दरारें पैदा हो जाती हैं। ये सबसे ज़्यादा तबाहकुन होती हैं। अब आपको आने वाली तस्वीरों को देखकर ये बताना है कि ये तस्वीरें किन लहरों को इंडिकेट कर रही हैं या ये तस्वीरें किन लहरों की हैं। ठीक है।
तो अब इस तस्वीर में दो बच्चों के हाथ में एक थ्रेड है, एक रस्सी है, जिससे वो वेव कुछ लहरें तैयार कर रहे हैं। ठीक है, अब ये जो लहरें होती हैं वो इब्तिदाई लहरों में होती हैं। इब्तिदाई लहरें जब सतह ज़मीन पर पहुंचती हैं तो एक झटका महसूस होता है। ठीक है, सो इस तस्वीर में इब्तिदाई लहरों को बताया गया है। अब जो है इस दूसरी तस्वीर में एक आले से एक गुब्बारे को, एक बलून को लटकाया गया है और उसे नीचे की जानिब से खींचा गया है, तो वो ऊपर और नीचे की तरफ हरकत करने लगता है। तो ये जो है सानवी लहरों को इंडिकेट कर रहा है। ठीक है, क्योंकि सानवी लहरें जो होती है वो ऊपर नीचे की तरफ हरकत करती है। अब इस दूसरी तस्वीर में जो है एक थाली में रंगोली ली गई है और उसे नीचे से पुश किया गया है, उसे नीचे से एक धक्का दिया गया है, तो उसकी वजह से जो प्लेट में रंगोली है वो ऊपर की जानिब उछल गई है। तो ये जो है ये सतही लहरों में होता है। सतही लहरें हमने देखा था कि सबसे ज़्यादा तबाहकुन होती हैं और इसको झटका लगने की वजह से सतह ज़मीन पे जो इमारतें होती हैं वो गिर जाती हैं, दरारें पैदा हो जाती हैं, ज़मीन अंदर की जानिब धंस जाती हैं। तो ये जो तस्वीर है ये सतही सतही लहरों को इंडिकेट कर रही है। अब हम देखेंगे कि ज़लज़लों के असरात क्या होते हैं। ओके, अब जैसा कि हम जानते ही हैं कि ज़लज़लों की वजह से जो होता है कि चट्टानों में शगाफ पैदा हो जाती हैं, चट्टानों का कुछ हिस्सा नीचे की तरफ खिसक जाता है और कुछ हिस्सा जो है वो ऊपर की तरफ उभर जाता है। अब ज़लज़लों की वजह से आमोदरफ्त के जो रास्ते होते हैं वो मुतासिर होते हैं, पैगाम रसानी ठप हो जाती है, जो ज़मीन के अंदर जो पाइपलाइंस होती हैं वो सब डिस्ट्रॉय हो जाती हैं, इमारतें गिरने की वजह से जानी और माली नुकसान होता है। अब जैसा कि हम सब जानते हैं कि सुनामी जो है वो ज़लज़ले की वजह से आता है। अगर ज़लज़ले की इब्तिदाई लहर सतह समंदर तक पहुंचती है तो समंदर में हलचल पैदा हो जाती है और इसी हलचल की वजह से जो है सुनामी रूनुमा होते हैं। अब इसकी वजह से जो साहिली इलाके होते हैं वहाँ पे जानी और माली नुकसान होता है। अब इनकी वजह से कभी कभार जो है पानी की सतह भी मुतासिर होती है। कभी जो है पानी अपना रास्ता बदल लेता है, कभी कुएँ भर जाते हैं या कहीं पर कुएँ सूख जाते हैं। अब जो है बर्फ़ानी इलाकों में ज़लज़ले की वजह से जो है चट्टानें ढह जाती हैं, जिसकी वजह से बर्फ़ीले तूफ़ान आते हैं। ठीक है, सो ये तमाम था ज़लज़ले के बारे में। अब जो है हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आतिश फ़िशा। सो इंशाल्लाह हम आतिश फ़िशा को हमारे नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।